हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। स्वागत है सबका इन्फोबेयर चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका बेयर, स्वागत कर रहा हूं दोस्तों सबका। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं Alembic Pharma के बारे में। इससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो पहले भी बनाया हुआ है और अगर किसी ने अभी तक नहीं देखा तो आप वो जाकर के एक बार देख सकते हो। बहुत ही बढ़िया स्टॉक है दोस्तों और यहाँ पर अभी फिलहाल कुछ ऐसी बातें हो चुकी है जिसकी वजह से इस स्टॉक में रेगुलर गिरावट दिखाई दे रही है और ये गिरावट दोस्तों बहुत ज्यादा हो रही है। लेकिन यहाँ पर एक सवाल अब खड़ा उठता है कि भाई ये गिरावट आखिर हो क्यों रही है और साथ ही साथ में क्या ये रीजन जो भी है गिरावट का ये सॉर्टेबल है या आगे जाके ये और भी गिर सकता है। तीसरा सवाल हमारा ये होगा कि क्या ये अभी स्टॉक बाय कर सकते हैं या अभी थोड़ा वेट करना चाहिए, कोई सही लेवल पर आकर के इसे बाय करे। काफी सारे सवाल है दोस्तों, तो सबके जवाब देने वाला हूं। जो भी मेरे भाई अपर लेवल पे फिलहाल फंसे हुए हैं वो बिल्कुल ना डरे, ये वीडियो को पूरा देखे, सिनारियो को समझ ले, रीजंस को समझ ले और आने वाले चार्ट एनालिसिस को भी देखे जिसमें पता चल सके कि आपके फिलहाल स्टॉक से आप क्या उम्मीदें कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले एक बात बताना चाहता हूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, पहली बार आए हो या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो बिल्कुल हमारे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक कीजिएगा। और दोस्तों अगर आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हो हमारे तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में देकर के रखा हुआ है। हम यहाँ पर काफी सारा डेटा शेयर करते हैं, video, chart analysis, latest update, news, काफी कुछ है दोस्तों जो आपको स्टॉक मार्केट में अपडेटेड रहने में हेल्प कर देता है। और उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में चैनल का, आपको जाना है, ज्वाइन होना है, अटैच होना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। और दोस्तों दूसरी चीज, अगर आपने अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया हुआ है, सोच रहे हो या सिर्फ सिंगल डीमैट पे चल रहे हो, आपको बिल्कुल दो डीमैट अकाउंट मेंटेन करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है दोस्तों। इसके ऊपर मैं एक स्पेशल वीडियो बिल्कुल बनाऊंगा, लेकिन आप अगर दो दूसरे डीमैट के बारे में सोच रहे हो तो तीन ब्रोकर के लिस्ट मैंने जो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में देख करके रखे हुए हैं, जो भारत के सबसे बढ़िया ब्रोकर्स हैं। आप बिल्कुल कोई भी एक सिलेक्ट करके अपना दूसरा अकाउंट उसके साथ में ओपन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में देकर के रखा हुआ है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Alembic Pharma के बारे में। देखिए दोस्तों, जब मैंने, जैसे मैंने पहले ही कहा था कि ये एक अच्छी कंपनी है, pharmaceutical है, काफी बढ़िया रीच है कंपनी का, प्रोडक्शन कैपेसिटी अच्छी है और इसका ब्रांड ने भी काफी अच्छा है। लेकिन इतना सब कुछ होते हुए स्टॉक में गिरावट क्यों आ रही है, ये सबसे बड़ा रीजन फिलहाल आपके दिमाग में आ रहा होगा। देखिए दोस्तों, गिरावट आज की नहीं है, गिरावट लग, लगभग मेरे ख्याल से तीन चार ट्रेडिंग सेशन से ये चल रहा है रेगुलर बेसिस पे। और इसके पीछे का सबसे बड़ा रीजन है जो पब्लिक हो चुका है और वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। इसने ट्राई किया था एक पर्टिकुलर वैक्सीन के लिए या फिर एक मेडिसिन के लिए यूएस एफडीए का अप्रूवल, लेकिन यहाँ पर जो है जो उनका टेस्टिंग प्रोसीजर होता है या फाइनलाइजेशन प्रोसीजर होता है, उसमें कंपनी के रिलेटेड काफी ज्यादा इश्यूज सामने आए हैं और यूएसएफडीए ने फिलहाल इस सारे प्रोसेस को ब्रेक करके रखा हुआ है। तो क्या रीजन है वो मैं आपको एक बार आर्टिकल पर लेकर के चलता हूं और आपको बता देता हूं कि एक्चुअली चल क्या रहा है, क्या सिनेरियो है यहाँ पर। आप देख सकते हो मैं इकोनॉमिक टाइम्स पे हूं दोस्तों, <coughs> सॉरी इकोनॉमिक टाइम्स पे हूं दोस्तों। आप देख सकते हो यूएस फूड और ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा मार्केट है फार्मा के लिए। यूएस अगर हम लोग बात करते हैं तो इन्होंने वायलेशन का एक केस फाइल किया हुआ है फिलहाल यहाँ पर, और ये चाहते हैं दोस्तों यहाँ पर कि तो यहाँ पर वायलेशन पॉलिसी की अगर हम लोग बात करते हैं तो देखिएगा इन्होंने quality control, cleanliness, size, equipment size जो होती है या फिर एडिक्वेट पैकिंग पॉलिसी जो होती है हर प्रोडक्ट की, उससे रिलेटेड यहाँ पर इश्यूज क्रिएट किए हुए हैं, इश्यूज रेज किए हुए हैं, माफ कीजिएगा क्रिएट नहीं किए, इश्यूज रेज किए हुए हैं। Alembic फार्मास्यूटिकल का जो स्टेराइल इंजेक्टेबल प्लांट है खरकाड़ी Gujarat में, इस प्लांट के बारे में यहाँ पर बात हो रही है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हो यूएस ड्रग रेगुलेटरी जो है इनका एक फॉर्म आता है फॉर्म 483 का, जिसमें फाइव ऑब्जर्वेशंस लिखे जाते हैं जो आप कंपनी में करते हो। अगर आप वो पांच ऑब्जर्वेशन में सही हो तो आपको यहाँ पर अप्रूवल दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर अगर आप वायलेशन करते हो गुड मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी जो है इनकी इसका, तो आपको ये लाइसेंस जो है वो नहीं दिया जाता है। और एग्जैक्टली यही चीज हो रही है Alembic Pharma के खरकाड़ी यूनिट में। ये यहाँ पर सेटिस्फाइड नहीं कर पाए यूएसएफडीए के जो भी अथॉरिटीज हैं उनको, और इसकी वजह से यहाँ पर इन्होंने जो है वो फिलहाल सब जगह पर रोक के रखा हुआ है। क्या हुआ था देखिए यहाँ पर चीज है कि इन्होंने जो भी क्वालिटी कंट्रोल के प्रोडक्ट सैंपलिंग के लिए दिए हुए थे वहां पर इनको जो है कुछ टॉक्सिक इंग्रेडिएंट्स मिल चुके हैं इसमें, जिससे पता चलता है कि इनका जो क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट है या टेस्टिंग वाला टीम है ये प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है या फिर ये सिस्टम प्रॉपर यहाँ पर इंस्टॉल्ड नहीं है। सेकंड, यहाँ पर और एक चीज आई गई है कि देखिए भाई इनको जो भी अभी फिलहाल बात हुई इनके पीछे एक सेटिस्फैक्टरी रीजन आपको देना चाहिए, एक साइंटिफिक जस्टिफिकेशन आपको देना होता है, वो यहाँ पर नहीं दिया गया है। साथ ही साथ में इनको सैंपल कलेक्शन का जो सिस्टम है वो भी पसंद नहीं आया हुआ है। इनको इनका ऐसे कहना है कि भाई जिस तरह पे आप सैंपल कलेक्ट करते हो तो यहाँ पर कहीं ना कहीं कंटामिनेशन का भी एक ऑप्शन दिखाई देता है, तो वो एक रीजन है। थर्ड रीजन ये था कि इन्होंने जो भी आ, अपनी जो टेस्टिंग लैब्स होती हैं, जो टेस्टिंग यूनिट्स होते हैं, उनमें से कुछ यूनिट्स को टेस्ट किया था और यहाँ पर इनको पंद्रह ऐसे रिकॉर्डेड सैंपल्स मिले जो फेलियर थे और ये पूरी तरह से इग्नोर कर दिए गए थे टेस्टिंग यूनिट से या टेस्टिंग मशीन से या टेस्टिंग जो भी ऑपरेटर था उसकी तरफ से।
चौथा यहाँ पर पैकिंग ऑफ द प्रोडक्ट का है, जो appropriate design, size, suitable located facilities, ये सारी चीजें यहाँ पर मिसिंग थी एज पर एफडीए के इंस्पेक्टर के स्टेटमेंट के हिसाब से। अब यहाँ पर कंपनी ने ये सेबी मतलब जो एक्सचेंज फाइलिंग करते हुए बोला है कि भाई ये देखिएगा कोई डेटा इंटीग्रिटी से रिलेटेड नहीं है, ये नॉर्मल प्रोसीजर है, जो प्रोसीजर इन नेचर होता है वो है। और यहाँ पर कंपनी को पंद्रह दिन दिए गए हैं ड्रग अथॉरिटी की तरफ से कि भाई आप जो है वो सेटिस्फैक्टरी कुछ हमें बताओ ताकि इस चीजों को आगे बढ़ा सकें, अदरवाइज ये चीज यहाँ पर रुक जाएगी और आपको ये लाइसेंस नहीं मिलेगा। बहुत ही क्लियर है। और ये वो रीजन है दोस्तों जिसकी वजह से मार्केट में ये बड़ी गिरावट हो रही है। But reason definitely sort out हो सकता है, कोई बड़ा ऐसे रीजन नहीं है कि ये कभी सॉल्व नहीं होगा, बट इसकी वजह से आपके पास जो अपॉर्चुनिटी आ रही है उसका फायदा आपको उठाना चाहिए और लोग वही कर रहे हैं। ग्यारह लाख पचपन हजार का स्टॉक ट्रेड हुआ था दोस्तों, और देखिएगा लगभग साढ़े पांच लाख की क्वांटिटी उठाई भी गई है यहाँ पर, जो लगभग फिफ्टी परसेंट के आसपास की दिखाई देती है। एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी का फायदा लोग उठाना शुरू कर चुके हैं, पचास परसेंट की डिलीवरी उठ चुकी है। करना क्या है आपके लिए, चार्ट एनालिसिस सिंपल वर्ड्स में दोस्तों देखिएगा, प्राइस वीक हो चुका है ना, फोर्टी नाइन से लेकर के प्राइस थर्टी तक पहुंच चुका है दोस्तों, और आने वाले समय में ये थोड़ा सा और वीक हो सकता है, मे बी ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, twenty six के आसपास ये जा सके, और उसके बाद में हमें यहाँ पर रिकवरी दिखना शुरू हो जाएगा, तो शायद एक तगड़ी रिकवरी भी हो सकती है। क्या करना है, सॉर्टेड थिंग्स रखना है दोस्तों। देखिएगा यहाँ पर बहुत बड़ा सपोर्ट था, बहुत स्ट्रांग सपोर्ट था, जिसको स्टॉक ने तोड़ दिया है, जो लगभग नौ सौ चालीस के आसपास दिखाई देता था। इसको तोड़ के स्टॉक पहुंच चुका है नौ सौ रुपए तक, और अगर ये वीकनेस मंडे को कायम रहता है तो दोस्तों ये स्टॉक हमें मिल सकता है लगभग साढ़े आठ सौ की रेंज में। स्टॉक साढ़े आठ सौ के रेंज में अगर मिलता है दोस्तों तो स्टॉक को फर्स्ट लॉट में उठा लेना है। क्वांटिटी के हिसाब से देखिएगा, लॉट वाइज उठाना है, जितना भी आप उठा सकते हो उसे दो या तीन क्वांटिटी में आप काट लो, और पहला क्वांटिटी आपको साढ़े आठ सौ में उठा लेना है। वेट करना है दोस्तों, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी। अगर गिरावट कंटिन्यू होती है, स्टॉक साढ़े सात सौ अस्सी के नीचे अगर चला जाता है तो यहाँ पर आपको सेल करके निकल जाना है, बिल्कुल नहीं रुकना है। लेकिन देखिएगा साढ़े आठ सौ और सात लगभग सात सौ अस्सी, तो ये हमारा जो होगा वो रिस्क होगा। और यहाँ से अगर स्टॉक ऊपर चला जाता है तो पहला टारगेट हमारा होगा साढ़े नौ सौ रुपए का, और यहाँ पर अगर स्टॉक कंटिन्यू स्टेबल होता है तो हमें दूसरा लॉट बाय करना है for the target of eleven hundred sixty rupees का।
बहुत ही बड़ा अपसाइड है दोस्तों। और रिस्क की अगर बात करते हैं तो अस्सी रुपए का रिस्क दिखाई देता है, और रिवॉर्ड की अगर बात करते हो तो दोस्तों लगभग ढाई सौ रुपए के आसपास का रिवॉर्ड यहाँ पर दिखाई देता है। बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी दोस्तों चल करके आई हुई है, बस इंतजार करना है। साढ़े आठ सौ तक का जैसे स्टॉक साढ़े आठ सौ आ जाता है, बाय कर लेना इसको पहले लॉट में और इंतजार करते बैठ जाना है दोस्तों। दोस्तों ये था मेरा वीडियो Alembic Pharma के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। Telegram, Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter सब जगह पे शेयर कर दीजिएगा और साथ ही साथ में सब्सक्राइब कीजिएगा और टेलीग्राम चैनल से बिल्कुल जुड़िएगा। मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much.